Hello and welcome to my channel Hema's positive planet. मैं हूं आपके साथ हेमलता। सबसे पहले आप सभी को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। 8 मार्च यानी नारीत्व के उत्सव का दिन, और इस उत्सव के पीछे एक बहुत लंबा इतिहास रहा है। उस इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आज आपके साथ साझा करने जा रही हूँ। दोस्तों, नारीत्व के उत्सव का सफ़रनामा हम डिस्कस करें उससे पहले ज़रूरी है एक बहुत मशहूर नज़्म का जिक्र करना। दोस्तों, हमारे देश के बहुत सारे साहित्यकारों ने महिलाओं के अधिकारों के लिए अलग-अलग तरह से अपनी आवाज़ मुखर की, लेकिन सबसे अग्रणी हैं हमारे देश के मशहूर शायर रहे, मशहूर गीतकार रहे kaifi Azmi साहब। दोस्तों, kaifi Azmi साहब ने आज़ादी से पहले एक ऐसी नज़्म औरतों के लिए लिखी जिस नज़्म को स्त्रीवाद का मैनिफेस्टो भी कहा जाता है। दोस्तों, ये वो दौर था जब भारत आज़ाद नहीं था, यानी हमारे पास मौलिक अधिकार नहीं थे, महिलाओं के लिए वातावरण सुरक्षित नहीं था, और ऐसे दौर में महिला सशक्तिकरण के लिए एक नज़्म का लिखा जाना अपने आप में एक क्रांति का आगाज़ था। दोस्तों, ये नज़्म उस समय यानी आज़ादी से पहले जितनी लाजमी थी, ये नज़्म आज भी उतनी ही प्रासंगिक है। और दोस्तों, उस नज़्म का नाम है औरत। उन्होंने औरत नज़्म में एक एक अल्फाज को जिस तरह से पिरोया है, वो महिला सशक्तिकरण की जीती जागती मिसाल है। इस नज़्म के चंद अल्फाज आपके साथ साझा कर रही हूँ ताकि आप भी इस नज़्म की महत्ता को समझ सकें। दोस्तों, kaifi Azmi साहब ने लिखा है, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे। महिलाओं को संबोधित करते हुए उन्होंने लिखा है, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे, कद्र तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, कद्र अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, तुझ में शोले भी हैं अश्क फिशानी ही नहीं, तेरी हस्ती भी है बस एक चीज़ जवानी ही नहीं, अपनी तारीख का उन्वान बदलना है तुझे, अपनी तारीख का उन्वान बदलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे। kaifi Azmi साहब ने आगे दो बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियां लिखी हैं। उन्होंने कहा है, ज़ौफ़ इशरत से निकल, ज़ौफ़ इशरत से निकल, वहमे नज़ाकत से निकल। ज़ौफ़ इशरत का यह मतलब है कि अगर आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है तो भी जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद कर। ज़ौफ़ इशरत से निकल, वहमे नज़ाकत से निकल। वहमे नज़ाकत मतलब अपने आप को कमज़ोर समझने के भ्रम से बाहर निकल। ज़ौफ़ इशरत से निकल, वहमे नज़ाकत से निकल, कैद बन जाए मोहब्बत तो मोहब्बत से निकल। लड़खड़ाएगी कहाँ तक, लड़खड़ाएगी कहाँ तक, संभलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे। रुत बदल डाल, रुत बदल डाल, फलना फूलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे।
दोस्तों, kaifi Azmi साहब की ये गज़ल अपने आप में महिलाओं को प्रेरित करने के लिए बहुत सशक्त माध्यम है। मैं चाहती हूँ जितनी भी महिलाएं हैं, और महिलाएं नहीं पुरुष भी, एक बार इस नज़्म को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि उस दौर में जब आज़ाद भारत नहीं था तब हमारे देश के एक पुरुष शायर यानी kaifi Azmi साहब ने महिलाओं के लिए अपनी आवाज़ बुलंद की, जो कि अपने आप में एक बहुत अहम कदम था। दोस्तों, ये तो थी नज़्म की बात जो कि हमारे भारत में रची गई और बहुत सारे लोगों ने इसे सराहा और ये आज भी उतनी ही प्रासंगिक है। अब बात करते हैं 8 मार्च की। दोस्तों, ये दिन बहुत अहम है। जैसा कि आज सब लोग जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में इस दिन को हम मनाते हैं, लेकिन दोस्तों इस दिन को मनाने के लिए कई सालों का एक बहुत लंबा इतिहास हमें जानना चाहिए, क्योंकि कोई भी ये एक उपलब्धि है और कोई भी उपलब्धि आसानी से नहीं मिलती। दोस्तों, इसकी शुरुआत उस समय हुई जब दुनिया में बहुत सारे देशों में, लगभग सभी देशों में महिलाओं को न वोट देने का अधिकार था, न ही उन्हें काम करने के घंटे उनके लिए निर्धारित थे और न ही उन्हें समान वेतन मिलता था। दोस्तों, बात कर रही हूँ 1908 की। 1908 में अमेरिका में पहली बार महिलाओं ने ख़ास तौर पर अपने अधिकारों के लिए आवाज़ बुलंद की। दोस्तों, मजदूर वर्ग के लिए भी बहुत सारे अधिकारों की आवाज़ बुलंद समय-समय पर होती रही और उसी दौर में यानी 1908 में अमेरिका के एक शहर में महिलाओं ने एक रैली निकाली अपने अधिकारों के लिए, अपने वोट देने के अधिकारों के लिए। और उस रैली का असर ये रहा कि एक अमेरिका की उस पार्टी ने एक साल बाद यानी 28 फरवरी 1909 को ख़ास तौर पर महिला दिवस मनाने का ऐलान कर दिया। और दोस्तों, यही महिला अधिकारों की जीत थी। इसके आगे की अगर हम बात करें तो 1917 में सबसे पहले 8 मार्च के दिन ही महिलाओं ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण रैली निकाली। दोस्तों, आपको ध्यान होगा ये 1917 का वो दौर था जब विश्व युद्ध चल रहा था और उस दौर में महिलाओं ने शांति के लिए ख़ास तौर पर और अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए एक रैली निकाली। और उस रैली का असर ये हुआ कि न सिर्फ जिस सोवियत संघ में ये रैली निकाली गई थी उस उस एक एरिए के अलावा बहुत सारे ऐसे देशों में इसकी गूंज पहुंची। यानी महिलाओं ने जिस तरह से अपने अधिकारों के लिए आंदोलन किया, जिस तरह से आवाज़ बुलंद की, दुनिया के दूसरे देशों में भी वो आवाज़ पहुंची और इस 8 मार्च को ख़ास तौर पर महिला दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। अब बात करते हैं कि 8 मार्च क्यों, क्योंकि 28 फरवरी को तो अमेरिका में आगाज़ हो गया था महिला दिवस मनाने का। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार 28 फरवरी का जो दिन है वो 8 मार्च को आता है और दूसरा 8 मार्च के साथ एक संयोग बनता है कि 8 मार्च को ही एक शांति के लिए रैली निकाली गई, अधिकारों के लिए रैली निकाली गई और फिर वो रैली एक बहुत ही अहम स्तर तक जा पहुंची, यानी अनेक देशों में उस रैली ने अग्रणी रैली का काम किया। तो दोस्तों, इस वजह से 8 मार्च का ये दिन चुना गया ख़ास तौर पर महिला दिवस के लिए। अब बात करते हैं कि ये अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में कैसे मनाया जाने लगा।
दोस्तों, जैसे सालों सालों तक अलग अलग देशों में बहुत सारी जागरूकता आने लगी, महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिल गया, महिलाओं के काम करने के जो घंटे थे, पहले 10 से 12 घंटे तक उन्हें काम करना पड़ता था, जो कि 8 घंटे पर आकर उन्हें निर्धारित हुआ। बहुत सारे ऐसे अधिकार मिले जिनसे महिलाएं जूझ रही थीं, उनकी स्थिति बहुत नाजुक थी। दोस्तों, 1975 में आकर संयुक्त राष्ट्र संघ ने इस दिन को ख़ास तौर पर संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की और इससे पहले अनेक देश अपने अपने तरीके से महिला दिवस मना रहे थे। और दोस्तों, 1975 के बाद से ही संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक थीम निर्धारित की है कि हर वर्ष इस दिन को मनाने के लिए एक विशेष थीम का भी निर्धारण होता है और उस थीम पर पूरे देश भर में कार्यक्रम होते हैं और ये एक ऐसा आयोजन होता है जो कि हर देश अपने तरीके से अपने इलाकों में करता है। दोस्तों, एक बात और यहाँ पर मैं जिक्र करना चाहूँगी, जब हम 8 मार्च के इतिहास की बात कर रहे हैं, एक अहम कदम जो संयुक्त राष्ट्र संघ में लिया गया वो एक एक संविदा की गई बहुत सारे देशों के साथ कि हम जितने भी देश हैं जो कि महिला दिवस मना रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मना रहे हैं, तो वो प्रतिबद्धता कैसे निश्चित की जाए कि वो महिलाओं के अधिकारों के लिए काम करेंगे, उनके सुरक्षा के लिए काम करेंगे। तो दोस्तों, एक एक कन्वेंशन वो तैयार की गई, यानी convention on elimination of all forms of discrimination against women, यानी महिलाओं के खिलाफ जितने भी तरह के जो भी भेदभाव हो रहे हैं या हिंसा हो रही है उसके लिए एक संविदा बनाई गई और इस संविदा को 20 देशों ने अनुमोदन किया संयुक्त राष्ट्र संघ में और लगभग एक सौ नवासी देशों ने इस संविदा पर हस्ताक्षर किए। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी जीत थी और इस संविदा पर हस्ताक्षर करने वाला भारत भी एक देश है और यही वजह है कि आज आप देखते हैं कि भारत में बहुत सारे कानूनों में संशोधन हुआ है जो कि महिलाओं से जुड़े हैं, बच्चों से जुड़े हैं, या फिर बहुत सारे नए कानूनों का निर्माण भी हुआ है। जैसा कि आप जानते हैं, कार्यस्थल पर यौन शोषण से निवारण और समाधान, ये एक बहुत ही अहम कानून जो पहली बार भारत में बना। हालांकि इसकी नींव 1990 में, 1993 में इसकी नींव रख दी गई थी, लेकिन बहुत लंबे समय के संघर्ष के बाद ये कानून में तब्दील हो पाया। तो दोस्तों, महिलाओं के अधिकारों के लिए जितने भी तरह के जो नए कदम उठाए जाते हैं वो इसलिए कि हर वर्ष हर देश को जो कि इस कन्वेंशन का हिस्सा है अपनी रिपोर्ट यूएनओ में देनी होती है और अपनी प्रतिबद्धता वहाँ पर जाहिर करनी होती है कि हम महिलाओं को लेकर कितने चिंतित हैं। महिलाओं को सुरक्षित वातावरण देना, उनके अधिकारों का संरक्षण देना हर लोकतांत्रिक देश की प्रथम प्राथमिकता है। तो दोस्तों, इस इतिहास को जानने के बाद अब आप समझ गए होंगे कि 8 मार्च का ये दिन कितना अहम है, क्योंकि बहुत लंबे और बहुत कड़े संघर्ष के बाद ये दिन एक उत्सव के रूप में मनाने को मिला है। तो मेरा सभी पुरुष भाइयों से, सभी पुरुषों से, ख़ास तौर पर जो यंगस्टर्स हैं, सभी दोस्तों से मेरा ये कहना है कि आप जहाँ भी हैं, जिस भी सिचुएशन में आप हों, आपके पास से कोई महिला गुजरे या आप जहां हो वहां कोई महिला हो तो उसे डर ना लगे, वो सुरक्षित महसूस करें। बस इस सोच को विकसित करने की ज़रूरत है। दोस्तों, आज का वीडियो बस इतना ही। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और पसंद आया है वीडियो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल Hema's Positive Planet को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, जाने से पहले बस यही है कहना, खुद पर रखिए यकीन और बनिए किसी की उम्मीदों का उजाला। Thank you so much for watching this video.